मैं उसका नाम अभी नहीं बताऊंगा, आगे चल के बताऊंगा और आपको पता चल ही जाएगा, दिख जाएगा पेज पे। तो आज जो मैं बात करूंगा, मैं किसी इस पर्टिकुलर stock के फंडामेंटल्स, रिजल्ट्स या फिर उसके रिटर्न्स या आने वाले समय में कितना देगी, इस बारे में बिल्कुल ही बात नहीं करूंगा, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूं कि हमें bonus की ताकत कैसे पहचाननी चाहिए। तो bonus की ताकत के बारे में मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, चूँकि मैं भी सर्च करता रहता हूँ, मैं भी पढ़ता रहता हूँ, तो मैं आपको एक ऐसी मोटिवेशनल, ऐसी एनर्जी वाली जो आपको मतलब सोचने पे मजबूर कर दे कि क्या bonus भी इतना पैसा दे सकता है एक लॉन्ग टर्म पीरियड पे या एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव पे। तो चलिए देखिए, यहाँ पे जो हेडलाइन दिख रही है आपको, multi bagger of long term investment, the great Indian multi bagger story, R S ten thousand to तीन अरब सिक्सटी नाइन करोड़ रुपीस <clears throat> सॉरी। तो ये मैं आपको ये पूरी हिस्ट्री नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा बन जाएगा, तो मैं आपको मोटा-मोटा पर्टिकुलर मुद्दे की बात यहाँ पे शुरू करता हूँ कि ये एक कंपनी का नाम है Wipro. Suppose you have invested, आपने दस हज़ार रुपये के shares लिए थे 1980 में, और उस समय सौ रुपये एक शेयर का भाव था। You would have got hundred shares at R S hundred each, और दस हज़ार रुपये में सौ shares आपको मिलते। Now shares of Wipro has gone through multiple splits and bonus. इसकी जो फेस वैल्यू थी उससे वो विभाजित हुआ है, और जो उसने लगातार बीच बीच कई कई सालों में bonus देता रहा है, उसकी ताकत को आइए हम जानते हैं कि कितने रुपए हो चुके हैं। So we adjust them as and when splits and bonuses happen. देखिए, अब आपने सौ रुपये, सौ स्टॉक्स आपके पास हैं, दस हज़ार वैल्यू की नाइनटीन एट्टी में अगर आपके फादर या अगर आपकी भी काफ़ी उम्र आपने लिए होते तो 1981 में वो bonus दिया था तो 200 shares हो गए होते आपको। 1985 में फिर एक प्लस एक का bonus मिला तो 200 से सीधे 400 shares हो गए आपके। 1986 में stock SPLIT हुआ, फेस वैल्यू 10 पे आ गया तो 4000, क्योंकि 100 के जो फेस वैल्यू थी वो 10 पे आ गया सीधे, तो आपके shares जो है सीधे 10 गुना हो गए। तो 4 के जब हम मल्टीप्लाई करते हैं 10 टाइम्स में तो 4000 shares हो जाते हैं। और 1987 में फिर bonus दिया तो 4000 shares आपके डबल हो गए, 8000 हो गए। और जब 1989 में फिर दिया वन प्लस वन का तो 8000 आपके 16000 shares हो गए। और 1982 में अगेन 32,000 हो गए। तो इस प्रकार मल्टीप्लाई करते हुए 1995 में भी आपके 64,000 shares हो गए। 1997 में फिर दिया इसने टू प्लस वन, तो नाइनटीन वन Lakh ninety two thousand shares हो गए आपके। नाइनटीन नाइन्टी नाइन में फिर SPLIT हुआ, टू की फेस वैल्यू पे आ गया तो आपके नौ लाख साठ हज़ार shares हो गए। टू थाउजेंड फोर में फिर इसने टू वन का दिया bonus तो अट्ठाईस अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार shares हो गए आपके। और 2005 में फिर वन प्लस वन का bonus दिया तो इसमें सत्तावन लाख साठ हज़ार shares हो गए आपके। और 2010 में दिया इसने तीन दो का, जिसमें आपके छियानवे लाख छियानवे लाख shares हो गए। अब छियानवे lakh shares, value of Wipro shares is around तीन सौ पचासी रुपये, टू थाउजेंड के अब जो भी करंट ये रेट रहा हो इसके बाद का, क्योंकि इसके बाद भी कई बार bonus शायद दिया है जो 2019 चल रहा है। आज हम वीडियो, ये वीडियो बना रहे हैं 8 मार्च 2019 को, तो अचानक ही मेरे मन में ख्याल आया क्यों ना आप लोगों को बताया जाए कि सिर्फ हम रिटर्न के बारे में सोचते हैं या हमें कुछ ऐसे स्टॉक्स लार्ज कैप के चुनते ही नहीं, जैसे इन्फोसिस हो गए, टीसीएस हो गए, विप्रो हो गए, जो bonus भी अच्छा देते हैं। और DIVIDEND की बात तो मैं कर ही नहीं रहा <coughs> सॉरी। तो अब value of one Wipro shares is around 385। अब हम 385 को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं 96,000 से, तो ये बनता है so as of today your investment of R S ten K, दस हज़ार रुपये जो आपने नाइनटीन उन्नीस सौ अस्सी में लगाए थे, worth is staggering R S तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए हो जाते हैं आपके दस हज़ार उन्नीस सौ अस्सी में जो लगाए थे। आज वो अपने आप इतनी बार SPLIT हुए, इतनी बार bonus दिया कि तीन सौ तीन सौ मतलब तीन अरब उनहत्तर करोड़, तीन अरब उनहत्तर करोड़ अगर मैं गलत नहीं हूँ तो कि इस bonus की, इस कंपाउंडिंग रिटर्न की ताकत को समझिए। तो हम लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अगर कोई भी stock लेते हैं तो उसका कितना फ्यूचर है, हमें अरबपति बना देता है, अरबपति लिटरली। प्लस आप एक चीज़ और नोटिस करिए कि जितने भी यहाँ पे जो shares हैं इन पे जब ये विप्रो वो DIVIDEND भी पे करती है, तो मान लीजिए कि DIVIDEND इनका आता है जो भी देता हो पर शेयर, तो वो DIVIDEND तो टैक्स फ्री होता है, वो तो <laughs> प्लस है, DIVIDEND तो हमने इंक्लूड ही नहीं किया। और तो इस प्रकार से आपके जो shares हैं, अब देखिए हम मनी कंट्रोल की साइट पे भी जाते हैं तो अनाउंसमेंट डेट्स भी यहाँ बोनस रेशियो का लिखा हुआ है। ये देखिए कैसे कैसे तो एज इट इज़ है, वहाँ पे जो वेबसाइट पे दिख रहा है एकदम करेक्ट दिख रहा है। तो bonus के बाद फिर इसमें RHIGHTS RATIO भी हैं, स्प्लिट्स भी हैं, डिविडेंड्स भी हैं, तो डिविडेंड्स तो आपका प्लस है। तो आप समझिए कि bonus की कितनी बड़ी ताकत होती है, मैं तो अभी तक हैरान हूँ। और देखिए मान लीजिए कि आ, ये इन उन्नीस में भी bonus दिया, अठारह में भी दिया, सत्रह में भी दिया, सोलह में, तो हर साल ये bonus भी देती है कंपनी। तो इस प्रकार से bonus तो एक्स्ट्रा आपके लिए फ़ायदेमंद है, वो तो बैठे बिठाए इतना अच्छा मिलता है। तो आप समझ गए कि लॉन्ग टर्म रखने से हमें कोई भी stock के और अच्छे स्टॉक्स के, अच्छी कंपनी के, लार्ज कैप की कितने bonus और कितने डिविडेंड्स मिलते हैं। तो आज मैंने ये स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर की। तो ऐसे ऐसे मैं अलग-अलग कंपनीज़ के बारे में बताता रहूँगा और आप हमारे ज़रूर इस चैनल को वीडियोस देखते रहें। जैसे कि यहाँ पर नाम है long term shares और यहाँ पे रेड बटन है सब्सक्राइब का, ज़रूर आप प्रेस करें। और अच्छे अच्छे यहाँ पे जैसे आंध्रा पेट्रोकेमिकल, DHFL, इन सब के बारे में यहाँ पे बताया गया है। और रेन इंडस्ट्री, नोसिल। तो अभी आप समझ गए होंगे कि मैंने क्या बोला कि bonus की जो ताकत है, आज हम उसी पे बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ज़रूर ये मोटिवेशनल स्टोरी पसंद आए। It's not just a story, ये हकीकत है। और जिन्होंने 1980 में लिया होगा आज वो <laughs> राजा हैं। और आप भी ऐसा कुछ नहीं कि समय निकल गया है, आप भी अच्छे स्टॉक्स चुनिए, उनको बाय करते रहिए। अगर आपके पास लमसम अमाउंट नहीं है, bonus की ताकत को पहचानिए। इसलिए कभी-कभी हमें शॉर्ट टर्म में छोटा सा प्रॉफिट मिलता है तो हम बेच कर निकल जाते हैं, लेकिन वो bonus और SPLIT और उसके DIVIDEND की ताकत को हम पहचान ही नहीं पाते। रिटर्न तो अलग बात है, और रिटर्न भी विप्रो में मिले हुए हैं। तो आशा है कि आपको बहुत पसंद आया होगा ये वीडियो, और आगे भी देखते रहिए हमारे साथ। हमने बहुत सारे ऐसे ऐसे अच्छी अच्छी कंपनीज़ के वीडियोज़ बनाए हुए हैं, जुड़े रहिए और ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our video.